नमस्ते दोस्तों, हमारे YouTube channel Bollywood Talkies में आपका स्वागत है। अगर आप नए हैं तो प्लीज अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं। रणवीर सिंह के बारे में। रणवीर सिंह की गिनती आज बॉलीवुड के महंगे स्टार्स में होती है, लेकिन एक आम आदमी से बॉलीवुड के सुपरस्टार तक का सफर आसान नहीं था। आइए जानते हैं उनके संघर्ष की कहानी जो हर उस शख्स को पता होना चाहिए जो बॉलीवुड में एक्टर बनने के सपने से मुंबई आता है। डॉट रणवीर सिंह को बॉलीवुड का गिरगिट कहा जाता है क्योंकि वह हर किरदार में आसानी से घुस जाते हैं। कोई भी किरदार को वह ऐसे निभाते हैं जैसे वह उनके लिए ही बना हो। आज भले ही उनके साथ काम करने वालों की कमी नहीं है, लेकिन एक वक्त ऐसा भी था जब उनके साथ कोई काम नहीं करना चाहता था। जब रणवीर दसवीं क्लास में थे तभी उन्होंने सोच लिया था कि एक दिन उन्हें hindi फिल्मों का हीरो बनना है। अपनी आगे की पढ़ाई के लिए वह विदेश चले गए थे। विदेश में पढ़ाई पूरी करने के बाद रणवीर मुंबई लौटे और एक्टर बनने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा दिया। एक इंटरव्यू में रणवीर ने अपने स्ट्रगल और रिजेक्शन पर बात की थी। उन्होंने कहा था कि उनका स्ट्रगल पीरियड बहुत मुश्किलों भरा रहा। रणवीर सिंह ने बताया कि करीब साढ़े तीन साल तक अंधेरे में तीर मार रहा था, अलग-अलग चीजें ट्राई कर रहा था, ब्रेक पाने के चक्कर में अलग-अलग रास्ते तलाश कर रहा था। रणवीर सिंह ने 2010 में film बैंड बाजा बारात से बॉलीवुड डेब्यू किया था। यह film इतनी चली कि फिर इन्हें कभी भटकने की जरूरत ही नहीं पड़ी। एक बेहतरीन एक्टर होने के साथ साथ रणवीर फिटनेस फ्रिक भी हैं। वह अपने लुक्स और बॉडी का खास ध्यान रखते हैं। छह साल रिलेशनशिप में रहने के बाद रणवीर सिंह ने अपनी love of life Deepika Padukone से 14 नवंबर 2018 को शादी रचाई थी। बैंड बाजा बारात, गोलियों की रासलीला, रामलीला, पद्मावत, लेडीज वर्सेस रिकी बहल, गुंडे, गली बॉय और सिम्बा जैसी कई फिल्में शामिल हैं रणवीर सिंह की लिस्ट में। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। अभी के लिए बस इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय और जय हिंद।